हुस्न मेरा है मुंडिया पैग पैमाने का।
पीने आ गया मुंडा ये मैं खाने का।
छैल छबीला बलमा मेरा मांगे रसमलाई, रामा दुहाई मेरे रामा दुहाई।
दोस्तों, एक तरफ था हॉलीवुड, एक तरफ था Bollywood और उस समय इन दोनों के बीच में मजबूती से अपने पैर टकाए हुए खड़ा था one and only Mithun Chakraborty के द्वारा एस्टेब्लिश किया गया ऊटी वुड। 90 के दशक में mithun Chakraborty का कुछ ऐसा एक तरफा क्रेज देखने के लिए मिला जो आज तक भी उनके अलावा किसी और दूसरे एक्टर के लिए देखने के लिए नहीं मिल पाया और ना ही कभी मिल पाएगा।
तोड़ फोड़ कर दूंगा तूने कुंडी अगर लगाई।
mithun Chakraborty का ड्रीम कही जाने वाली उनकी ऊटी फैक्ट्री से उस समय इतनी तेज़ी से फिल्में निकल रही थीं कि जितने समय में Bollywood की कोई एक फिल्म बनकर कंप्लीट होती, उतने समय में mithun Chakraborty की 4 से 5 फिल्में रिलीज हो जाती। उस समय कम बजट की इन फिल्मों में 5 से 6 जो मेन कैरेक्टर होते जिनको लोग पहचानते थे, बाकी सारे कैरेक्टर्स तो वहीं साउथ इंडियन फिल्मों से हायर करके इनमें रखे जाते थे, जिनको आप में से बहुत सारे लोग पहचानते तक नहीं होंगे और ये हमें एक के अलावा दूसरी फिल्मों में शायद देखने के लिए भी नहीं मिले। यहाँ तक कि उस समय mithun Chakraborty की इन ज़्यादातर फिल्मों में बिल्कुल नई हीरोइन को साइन किया जाता, जो कि ज़्यादातर वहीं तमिल और तेलुगु फिल्मों में काम करने वाली हीरोइनें होती और mithun Chakraborty की इन फिल्मों में काम करने के बाद वो पता नहीं कहाँ खो जाती, हमें दोबारा कहीं देखने के लिए ही नहीं मिलती। इसी वजह से उस समय mithun Chakraborty एक ऐसे हीरो बन गए थे जिन्होंने इतनी सारी नई एक्ट्रेसेस के साथ में अपनी फिल्मों में काम किया है। तो उस समय mithun Chakraborty की ऊटी फैक्ट्री से जुड़ी हुई ऐसी बहुत सारी चीज़ें थीं जिस बारे में Bollywood के बहुत सारे लोग ये देखकर हैरान थे कि आखिर ये हो क्या रहा है। तो आज के अपने इस बेहद ही रोचक वीडियो में हम बात करने वाले हैं उनकी ऊटी फैक्ट्री से निकली एक और ऐसी ही फिल्म चंडाल से जुड़े बहुत सारे unknown facts के बारे में, जो कि उस समय आ रही mithun Chakraborty की फिल्मों में से काफ़ी पसंद की जाने वाली फिल्म थी। एक तो फिल्म का टाइटल था चंडाल, जिसको लेकर भी लोगों के मन में काफ़ी एक्साइटमेंट था कि पता नहीं ये फिल्म किस तरह की होगी। ऊपर से इसकी सीडी और डीवीडी के कवर के ऊपर mithun Chakraborty के द्वारा पहने गए काले कपड़े और हाथ में ली गई तलवार इस बात को और पूरी तरह से साबित कर देती है कि ये भी एक धमाकेदार एक्शन फिल्म ही होगी। फिल्म चंडाल को रिलीज किया गया था सन 1998 में होली की छुट्टियों के टाइम पर। हालांकि उस समय ये बहुत ही आम सी बात हो गई थी कि mithun Chakraborty की 2 से 3 फिल्में सिनेमा घरों में चलती ही रहती थीं और ऊपर से 2 से 3 फिल्में उनकी रिलीज होने के लिए तैयार रहती और लगभग हर हफ्ते और 15 दिन में उनकी फिल्म रिलीज होती ही रहती। जैसे उनकी फिल्म चंडाल के रिलीज होने के लगभग 15 दिन पहले ही फिल्म militry raaj सिनेमा घरों में चल ही रही थी और 13 मार्च सन 1998 को उनकी फिल्म चंडाल के रिलीज होने के लगभग एक हफ्ते बाद ही 20 मार्च सन 1998 को उनकी एक और फिल्म उस्तादों के उस्ताद भी रिलीज हो गई थी। फिल्म चंडाल को डायरेक्ट किया था mithun Chakraborty की ऊटी फैक्ट्री की फिल्मों के जाने माने डायरेक्टर टी एल वी प्रसाद ने, जिन्होंने लगभग सात से आठ सालों के अंतराल में ही mithun Chakraborty के साथ में 20 से 25 फिल्में बनाई हैं, जो कि अपने आप में एक रिकॉर्ड है कि किसी एक एक्टर के साथ में इतने कम समय में इतनी सारी फिल्में बनाई हैं, जिसको लेकर टी एल वी प्रसाद और mithun Chakraborty का नाम लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में भी दर्ज किया गया है। उस समय टी एल वी प्रसाद और mithun Chakraborty की जोड़ी इतनी ज़्यादा फेमस थी कि अगर सीडी कैसेट के ऊपर टी एल वी प्रसाद का नाम है और mithun Chakraborty की फ़ोटो है तो लोग उसको ज़रूर खरीद लेते थे। इन दोनों की साथ में आई कुछ यादगार फिल्में हैं जैसे जनता की अदालत, जख्मी सिपाही, जल्लाद, sher e hindustan, कालिया, चंडाल और उस्तादों के उस्ताद। फिल्म की कहानी भी टी एल वी प्रसाद ने लिखी थी, डायलॉग से लिखे थे अनिरुद्ध तिवारी ने और इसको आभा फिल्म्स के बैनर तले प्रोड्यूस किया था राजीव बब्बर ने। राजीव बब्बर ने mithun Chakraborty की ऊटी फैक्ट्री की फिल्मों में से दो फिल्मों को डायरेक्ट किया है, जिनमें yamraaj और shapath जैसी फिल्में शामिल हैं। और इसके अलावा राजीव बब्बर ने ऊटी फैक्ट्री की टोटल नौ फिल्में प्रोड्यूस की हैं। राजीव बब्बर ने अपने पूरे फिल्मी कैरियर में केवल और केवल mithun Chakraborty की फिल्मों को ही प्रोड्यूस किया है और उस समय mithun Chakraborty की इन लो बजट फिल्मों को प्रोड्यूस करने के बाद उन्हें अच्छा खासा प्रॉफिट भी हुआ है। म्यूजिक दिया था आनंद मिलिंद ने और इसके म्यूजिक एल्बम में टोटल छः गाने रखे गए थे। फिल्म के गाने काफ़ी मसालेदार रखे गए थे जो कि उस समय लोगों को काफ़ी पसंद आए थे। खासकर से इसमें जो गाने थे वो छोटे शहरों और गांव के लोगों को ध्यान में रखकर ही रखे गए थे। फिल्म के गाने थे हुस्न तेरा है कुड़िए पैग पटियाले का, छैल छबीला बलमा मेरा मांगे रसमलाई, कर लो प्यार कर लो प्यार, छोड़ दे जाने मन और बकचक। इन गानों में आवाज़ें थीं सोनू निगम, जसपिंदर नरूला, अभिजीत भट्टाचार्य, विनोद राठौड़, पूर्णिमा और अल्ताफ राजा की। एक नज़र डालते हैं इसके बजट और boxoffice collection के ऊपर। तो फिल्म का बजट रखा गया था लगभग दो करोड़ रुपए और उस समय इंडिया में इसने लगभग तीन करोड़ अंठावन लाख रुपए का कलेक्शन किया था और वर्ल्ड वाइड में इसने लगभग छः करोड़ उनतीस लाख रुपए का कलेक्शन किया था और ये उस समय एक सेमी हिट फिल्म साबित हुई थी। फिल्म चंडाल को लगभग डेढ़ सौ स्क्रीन्स पर रिलीज़ किया गया था और ये फिल्म सिनेमा घरों में देखने के लिए लगभग छत्तीस लाख पचास हज़ार लोग आए थे और ये फिल्म सन उन्नीस सौ अंठानवे में boxoffice पर पैसे कमाने के मामले में बत्तीसवें नंबर पर रही थी। वैसे सन उन्नीस सौ अंठानवे का साल Bollywood के लिए बहुत अच्छा था। इस साल एक से बढ़कर एक फिल्में रिलीज हो रही थीं, जहां इस साल की टॉप फिल्मों में से पहले नंबर पर फिल्म थी कुछ कुछ होता है, दूसरे नंबर पर थी प्यार तो होना ही था, तीसरे नंबर पर थी सोल्जर, चौथे नंबर पर थी बड़े मियाँ छोटे मियाँ और पांचवें नंबर पर थी प्यार किया तो डरना क्या।
साल 1998 में ये बात जानकर आपको शायद हैरानी होगी, लेकिन इस साल mithun Chakraborty की टोटल 17 फिल्में रिलीज हुई थीं, जिनमें से उनकी ज़्यादातर फिल्में ऐसी थीं जिन्होंने काफ़ी अच्छे पैसे कमाए थे। उनकी फिल्म चंडाल को आईएमडीबी पर 6.2 आउट ऑफ 10 रेटिंग मिली हुई है। एक मिनट के लिए अगर हम फिल्म चंडाल को ऐसे देखें कि ये ऊटी फैक्ट्री की फिल्म नहीं होती और इसमें किसी और दूसरे एक्टर ने काम किया होता, तो फिल्म की स्टोरी लाइन की काफ़ी तारीफ की जाती और बॉलीवुड में फिल्म को काफ़ी तवज्जो भी दी जाती, क्योंकि फिल्म चंडाल की ये जो एक बेसिक स्टोरी लाइन है जहां पर mithun Chakraborty एक पुलिस इंस्पेक्टर होते हैं, लेकिन बाद में उनकी फैमिली के साथ में ये ट्रेजेडी होती है और वो कैसे एक पुलिस इंस्पेक्टर से बाद में चंडाल बन जाते हैं। एक्चुअली उस समय जब फिल्म चंडाल की कहानी कंप्लीट हो गई तब उस समय इसमें mithun Chakraborty के पहले बॉलीवुड के दूसरे दमदार एक्शन हीरो सनी देओल को साइन करने के बारे में प्लान किया जा रहा था, क्योंकि इसमें पुलिस इंस्पेक्टर इंद्रजीत यानी कि चंडाल का जो किरदार था वो ऐसे ही एक्शन हीरो के ऊपर सूट होना था। फिल्म के प्रोड्यूसर राजीव बब्बर इसके पहले mithun Chakraborty के साथ में चीता, जल्लाद और शपथ जैसी फिल्में बना चुके थे। इस वजह से वो चाहते थे कि उनकी फिल्म चंडाल में इस बार सनी देओल को साइन किया जाए। सनी देओल से मुलाकात की गई और उन्हें फिल्म की कहानी के बारे में बताया गया, लेकिन सनी देओल उस समय अपनी दूसरी फिल्मों में बहुत ज़्यादा बिजी थे। ऊपर से फिल्म चंडाल की ज़्यादातर शूटिंग ऊटी और उसके आसपास की लोकेशंस पर ही की जानी थी, इस वजह से सनी देओल अपनी डेट्स को मैनेज नहीं कर पा रहे थे। उस समय सनी देओल बतौर डायरेक्टर के तौर पर अपनी फिल्म दिल लगी बनाने के बारे में भी प्लान कर रहे थे। तो उस समय ये सारी चीज़ें सनी देओल के साथ में चल रही थीं, इस वजह से वो इसमें काम नहीं कर पाए थे। और बाद में फाइनली mithun Chakraborty को ये फिल्म ऑफर हुई और उन्होंने इसमें काम किया। और गौर करने वाली बात यह है कि उस समय mithun Chakraborty को जहां बॉलीवुड में बहुत सारे लोग एक के बाद एक क्रिटिसाइज़ कर रहे थे, न्यूज़पेपर और मीडिया में ऐसे बहुत सारे आर्टिकल mithun Chakraborty के लिए छापे जा रहे थे कि वो केवल पैसा कमाने के बारे में ही सोच रहे हैं, ना ही उन्हें फिल्म की प्रोडक्शन वैल्यू से और ना ही इससे मतलब है कि ये फिल्म कैसी बन रही है। mithun Chakraborty ऊटी में ठेके पर 25 से 30 फिल्में साइन कर लेते हैं और उनमें एक के बाद एक काम करते ही रहते हैं, जिनमें से ज़्यादातर फिल्मों में रखे जाने वाले फाइट सीन और एक्शन सीन बिल्कुल एक जैसे ही होते हैं। लेकिन उस समय मिथुन दा ने न्यूज़पेपर्स में और मीडिया में उनके खिलाफ आ रही इन खबरों के बारे में कुछ भी नहीं बोला। अपने खिलाफ खराब फिल्मों में और ख़राब एक्टिंग के लिए उठ रहे क्रिटिसिज्म को उन्होंने जवाब दिया। सन 1998 में ही स्वामी विवेकानंद जैसी फिल्म में काम करने के लिए बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का नेशनल अवार्ड जीतकर। मतलब वाकई में mithun Chakraborty ने उस समय लोगों को हैरान कर दिया था कि जहां एक तरफ वो ऐसी ओवर द टॉप एक्शन फिल्मों में काम कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ स्वामी विवेकानंद जैसी फिल्मों में नेशनल अवार्ड भी जीत रहे हैं। और ये सारी चीज़ें शायद ही mithun Chakraborty के अलावा कोई और दूसरा एक्टर कर पाए। फिल्म चंडाल के अगर आप बहुत सारे एक्शन सीन को नोटिस करेंगे तो mithun Chakraborty की फाइट के दौरान जो हमें बैकग्राउंड म्यूजिक सुनने के लिए मिलता है वो काफ़ी जगह पर उनकी सन उन्नीस में आई फिल्म शपथ का ही बिल्कुल एज it is use किया गया है। फिल्म चंडाल के एक सीन में हमें एक गलती भी नजर आती है जिसको देखने के बाद आपकी हंसी जरूर निकल जाएगी। फिल्म के इस सीन में जहां पर mithun Chakraborty और Sneha जैक गॉड को किडनैप करके इस कार में ले जाती हैं, तो इस सीन में ये जो रेड कलर की कार यूज की गई है वो साफ-साफ समझ में आती है कि मारुति की स्टीम कार है, जो कार उस दौरान बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुई थी। लेकिन इसके अगले ही सीन में हमें जब कार के अंदर का सीन दिखाया जाता है तो इसकी स्टीयरिंग के ऊपर BMW का लोगो लगा हुआ नजर आता है। अब ये फिल्म के मेकर्स के द्वारा जानबूझकर किया गया है या फिर उनसे गलती हुई है, लेकिन ये देखकर मुझे काफ़ी हंसी आई है कि ये जो कार है वो साफ-साफ दिख रही है कि मारुति की स्टीम कार है, फिर इसमें BMW का लोगो लगाने की ज़रूरत क्या है। इसके अलावा बहुत सारे एक्शन सीन तो आपने इसमें नोटिस किए ही होंगे कि लोग पहले उछल रहे हैं और mithun Chakraborty बाद में मार रहे हैं। इसके अलावा फिल्म में रामी रेड्डी और उनकी गैंग का जो हमें बंगला दिखाया जाता है वो एक्चुअली ऊटी का अर्नमोर पैलेस है, जो कि ऊटी की एक बहुत ही पुरानी बिल्डिंग है और आज के टाइम पर एक गवर्नमेंट गेस्ट हाउस है। इसका ये सीन आप देखिए जहाँ पर रामी रेड्डी बैठे होते हैं और पीछे हमें ये सीढ़ियाँ दिखाई देती हैं। तो यहाँ पर इसको आप मैच करके देख सकते हैं कि ये अर्नमोर पैलेस ही है। इसके अलावा फिल्म चंडाल का एक एक्शन सीन बिल्कुल रियल लोकेशन पर ऊटी के टैक्सी स्टैंड पर फिल्माया गया है, जिस सीन में रामी रेड्डी और उनकी गैंग mithun Chakraborty को बीच रोड पर घेर लेते हैं। तो यहाँ पर इस सीन में ये आसपास जो इतने सारे लोग खड़े हैं ये फिल्म की shooting देखने के लिए आए थे। और इस फाइट सीन में बहुत सारी जगह पर हमें टैक्सी स्टैंड और ऊटी की बहुत सारी घूमने की locations भी नज़र आती हैं, जहां पर उस समय ऊटी में इन locations को घूमने के लिए टैक्सी का भाड़ा तक हमें नज़र आता है। इसके अलावा ऊटी की और भी ऐसी बहुत सारी रियल locations पर फिल्म चंडाल के बहुत सारे सीन फिल्माए गए हैं। इसके अलावा इंडोर locations पर mithun Chakraborty के होटल मोनार्क में भी कुछ सीन फिल्माए गए हैं। इसके अलावा इसके म्यूजिक एल्बम में उस समय के जाने माने सिंगर अल्ताफ राजा का भी एक गाना रखा गया था। एक्चुअली अल्ताफ राजा उस समय सन उन्नीस में आए अपने म्यूजिक एल्बम तुम तो ठहरे परदेसी से बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गए थे। और उसके बाद तो ऐसा हुआ कि mithun Chakraborty की बहुत सारी फिल्मों में हमें लगातार अल्ताफ राजा के गाने सुनने के लिए मिलते रहे। यहाँ तक कि इन गानों में अल्ताफ राजा हमें खुद भी नजर आते रहे। जैसे सन उन्नीस में आई फिल्म शपथ के एक गाने इश्क और प्यार का मजा लीजिए में अल्ताफ राजा नजर आए थे। इसके बाद सन उन्नीस में आई फिल्म चंडाल के गाने कर लो प्यार कर लो प्यार में भी नजर आए। फिल्म मर्द के गाने पी लो इश्क दी विस्की में और फिल्म yamraaj के गाने हम हैं ऐसे छोरे में भी हमें अल्ताफ राजा नजर आए थे। इसके बाद आगे चलकर अल्ताफ राजा के और भी बहुत सारे गाने और एल्बम लोगों के बीच में बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुए थे, जो कि उस समय खासकर से बस वाले और ऑटो वालों की बिल्कुल जान हुआ करते थे।
वो दौर ही बिल्कुल अलग था जब हर कहीं पर अल्ताफ़ राजा के गानों का बहुत ज़्यादा क्रेज हुआ करता था। हालांकि आज के टाइम पर अल्ताफ़ राजा और उनके गाने पता नहीं कहाँ गायब हो गए हैं। इन फिल्मों की स्टोरी लाइन इतनी फास्ट पेस होती थी कि इनके बीच में गाने रखने के लिए कोई जगह ही नहीं होती थी। इस वजह से आपने शायद नोटिस किया हो कि mithun da ooty factory की ज़्यादातर फिल्मों में जो गाने रखे जाते हैं वो ज़्यादातर ड्रीम सीक्वेंस में रखे जाते हैं, जहां पर हीरोइन इन गानों को सोच रही होती है। तो वैसे ही फिल्म चंडाल में जो गाने हैं, चाहे पैग पटियाले का हो या फिर छैल छबीला बलमा मेरा मांगे रसमलाई हो, इन गानों का फिल्म की स्टोरी लाइन से कुछ भी लेना देना नहीं है। ये गाने तो थोड़ी देर के लिए ऑडियंस को रिलैक्स करने के लिए ड्रीम सीक्वेंस को एज्यूम करके रखे गए हैं, जिससे कि ऑडियंस को इन गानों को देखते टाइम पर मजा आए। मतलब अपनी तरफ से ये फिल्में बिल्कुल एक कंप्लीट पैकेज हुआ करती थीं। फिल्म में हमें एडवेंचर ऑफ टार्जन, तहखाना और वीराना जैसी फिल्मों में काम करने वाले हेमंत बिरजे भी नजर आए थे, जिसमें उनका विलेन का रोल था, लेकिन उनका रोल इसमें काफ़ी छोटा रखा गया था। हेमंत बिरजे भले ही एक अच्छे एक्टर थे, लेकिन हमेशा से ही उनके ऊपर बी ग्रेड फिल्मों का ठप्पा लगा रहा, जिस वजह से बॉलीवुड ने उन्हें कभी एक्सेप्ट नहीं किया और वो हमें किसी अच्छी फिल्म में नज़र भी नहीं आ पाए। हालांकि जब mithun da ऊटी जाकर शिफ्ट हो गए थे तो वहां पर उनके दरवाजे सभी के लिए खुले थे। तो हेमंत बिरजे और ऐसे कई और एक्टर थे जिनको बॉलीवुड में काम नहीं मिल रहा था, तो ये सारे लोग उस समय हमें mithun da की लगभग हर एक फिल्म में नजर आते थे। फिल्म के जो गाने हैं जैसे हुस्न तेरा है कुड़िए पैग पटियाले का और छैल छबीला बलमा मेरा मांगे रसमलाई, इन दोनों ही गानों को पूरा का पूरा एक एक दिन में कंप्लीट किया गया था, जहां इन गानों के ज़्यादातर सीन ऊटी लेक के पास में और बॉटेनिकल गार्डन में फिल्माए गए हैं। तो दोस्तों ये तो बात हुई फिल्म चंडाल से जुड़े बहुत सारे unknown facts के बारे में। ये कुछ ऐसी फिल्में हैं जिनको आपने बचपन में देखा होगा और बहुत ज़्यादा एंजॉय किया होगा। अगर आपकी फिल्म से जुड़ी हुई कुछ ऐसी यादें हैं तो हमारे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिए। और अगर आप में से किसी ने फिल्म चंडाल को उस समय सिनेमा घर में देखा हो तो हमें सिनेमा घर का नाम और शहर का नाम भी ज़रूर बताना। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो, मेरी मेहनत आपको पसंद आई हो तो उसको प्लीज़ लाइक करके मुझे इस बात का जवाब ज़रूर दीजिए। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में बॉलीवुड फिल्मों से जुड़ी हुई कुछ और ऐसी ही इंटरेस्टिंग और रोचक बातों के साथ।